रांची के मोराबादी मैदान में नाबार्ड द्वारा आयोजित तरंग मेला में पाँच राज्यों के एफपीओ की ओर से दर्जनों स्टॉल लगाए गए हैं। इनमें खूंटी जिले के जरियागढ़ के कांसा बर्तन का स्टॉल आकर्षण का केंद्र बना खूंटी में बनने वाले इस कांसा बर्तन का विशेष पारंपरिक महत्व है और यह सभ्यताओं का जीवंत उदाहरण भी है। साथ ही जरियागढ़ गाँव में साहू समुदाय की सदियों पुरानी विरासत का प्रतीक भी है। ठाकुर महेंद्रनाथ सहदेव के वंशज जयेंद्रनाथ सहदेव ने बताया कि साहू समुदाय ने पिछले 300 वर्षों से इस शिल्प को जीवंत रखा है।
उड़ीसा से आए हुए 300 परिवार जिनको ला के बसाया गया था, उन्हीं परिवार के द्वारा आज जरियागढ़ क्षेत्र में ये कांसे का बर्तन का व्यापार चलता आ रहा है, जो कि जिसमें कि लगभग 200 परिवार इसमें अपनी आजीविका जो है वो उसको कमा रहे हैं।
कांसा बर्तन बनाने वाले एक कारीगर ने बताया कि समुदाय के लोग उत्पादों के लिए कच्चे माल के रूप में स्थानीय घरों और दुकानों से टूटे हुए कांसे के बर्तनों को इकट्ठा करते हैं। सबसे खास बात यह है कि बर्तनों की उम्दा कारीगरी सुनिश्चित करने के लिए बर्तन बनाने की प्रक्रिया हर रात लगभग एक बजे से शुरू होती है। वहीं शुरुआती कार्यों के बाद महिलाएँ अंतिम आकार और रूप देने के लिए अपने कलात्मक स्पर्श का योगदान देती हैं।
और साढ़े तीन सौ परिवार हम लोग गाँव में यही काम धंधा माने पहले से पहले उड़ीसा से हम लोग बाप पूर्वज आए यहाँ पर आए और तले राजा महाराज सब हम लोग बैठाए तो वही हम लोग शुरुआत बर्तन का कारोबार किए।
ठाकुर महेंद्रनाथ सहदेव के वंशज आशुतेंद्रनाथ सहदेव ने बताया कि कांसा बर्तनों को पवित्र माना जाता है। पुरी में भगवान जगन्नाथ मंदिर में भी केवल कांसे का बर्तन ही उपयोग में लाया जाता है। कांसा बर्तनों का उपयोग स्वास्थ्य के लिए भी हितकारी है।
के जीवन में जो सबसे बड़ा आदमी का अभी जो समस्या है डायबिटीज़ का है, ब्लड प्रेशर का है और जैसे बच्चों का दिमाग का जो विकास है उसमें कांसे का बर्तन में खाने से यूज़ करने से वो हमारा इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है और ये हमारे जीवन में जो रोज़मर्रा के जीवन में जो समस्याएँ आ रही हैं छोटी छोटी शारीरिक समस्याएँ आ रही हैं, उनमें ये बहुत मदद करता है। इसलिए कांसे का बर्तन हमेशा यूज़ करना चाहिए। ये शरीर के लिए बहुत अच्छा है।
जरियागढ़ में साहू समुदाय द्वारा विभिन्न उत्पादों का निर्माण किया जाता है। इन बर्तनों को बनाने में किसी मशीन का इस्तेमाल नहीं किया जाता। नाबार्ड के सहयोग से इसके कारीगरों के आर्थिक विकास के लिए बाजार की व्यवस्था के लिए लगातार पहल की जा रही है। रांची से कैमरा पर्सन विकास के साथ शिवानी की रिपोर्ट।